atharva की माँ ने लगाया Dharya और imlie के रिश्ते पर इल्ज़ाम और imlie ढूंढ कर रहेगी अपनी बेटी को।
सब्सक्राइब करें India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएँ ताज़ा खबरों के लिए।
सीरियल imlie में देख रहे हैं आप कि imlie को पूरा यकीन है कि उसकी बेटी मरी हुई पैदा नहीं हुई थी, क्योंकि उसने उसके रोने की आवाज़ सुनी थी। यहाँ पर आप देखेंगे कि मौसी जी समझाती हैं, लेकिन आ, imlie का कहना है कि एक माँ अपने बच्चे को भीड़ में भी पहचान सकती है और मुझे पता है मेरी बेटी ज़िंदा है। उसे धुंधला सा याद है कि उसकी बेटी को कोई तो लेके गया था, बस उसे उसका चेहरा क्लियर नहीं हो रहा है। आज के एपिसोड में आप देखेंगे कि imlie Dharya के साथ बात कर रही है और उस समर कैंप में जा रही है जहाँ पर उसे जाकर बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे बच्चे आते हैं। और यहाँ पर Dharya के साथ जो बात कर रही है, इस बात से बहुत नाराज़ है atharva की माँ। वो यहाँ सबके सामने, पूरे परिवार के सामने imlie और Dharya के रिश्ते पर गंदा इल्ज़ाम लगाती हैं। और ऐसे में imlie आकर उन्हें कहती है कि माँ, ये तो आप भी जानती हैं कि मेरे दिल में, मेरे मन में हर जगह अभी भी atharva है, वो भले नहीं हैं लेकिन आज भी उनकी यादें हमेशा मेरे अंदर है, तो ऐसी बातें हो ही नहीं सकती। वहीं आप देखेंगे imlie ने ठान लिया है कि वो अपनी बेटी का पता लगा के रहेगी, चाहे इसके लिए कुछ भी हो जाए। और उधर आज के प्रोमो में आप देखेंगे उधर atharva चीनी से कहता है कि हम अपनी बेटी को उस गंदी जगह से, उस गंदी सोच से तो दूर लेके आए, लेकिन समझ में ये नहीं आता कि हम कब तक ऐसे रहेंगे। आने वाले एपिसोड में बड़ा ट्विस्ट ये है कि imlie किसी भी तरह अपनी बेटी से टकराएगी, मिलेगी, लेकिन पहचान नहीं पाएगी कि ये उसकी अपनी बेटी है। अब देखना ये है कि imlie के सामने ये सच कैसे आता है।